फिरोजाबाद के शिकोहाबाद में पत्रकारों के साथ हो रही अभद्रता, मारपीट, मर्डर जैसी गंभीर समस्या को देखते हुए सरकार ने आज तक कोई भी कदम नहीं उठाया है। शिकोहाबाद थाना क्षेत्र के अंतर्गत मेलाबाग स्टेशन रोड एक बीजेपी नेता ने एक पत्रकार को जान से मारने की धमकी दी। पुलिस प्रशासन खड़े होकर देखती रही तमाशा।
दौर में सच्चाई लिखना दुश्वार हो गया है। सच्चाई लिखने पर जान से मारने की धमकी दी जाती है, क्योंकि ऐसा ही एक मामला आज शिकोहाबाद में देखने को मिला। दरअसल शिकोहाबाद के स्टेशन रोड पर मेला वाले बाग के सामने कॉमन सर्विस सेंटर नाम से एक जन सेवा सेंटर है। यहाँ आधार कार्ड अपडेट का काम होता है। पिछले माह 30 सितंबर को मेरे द्वारा एक खबर दिखाई गई थी, जिसमें कुछ आधार कार्ड धारकों से डेढ़ सौ से दो सौ रुपये लिए गए थे। इस खबर को यूट्यूब से हटाने के लिए तमाम लोगों के फोन आए, लेकिन खबर को नहीं हटाया गया। उसके बाद सेंटर संचालक ने मुझे जान से मारने की धमकी दी और कहा कि एक सप्ताह के अंदर तुझे जान से मार दूंगा। मामला चल ही रहा था कि 29 अक्टूबर को 200 रुपए न देने पर नगर के व्यापारी योगेश गुप्ता के बेटे आयुष गुप्ता के साथ मारपीट कर दी। मामला शिकोहाबाद थाने पहुंचा। बताया जा रहा है कि सेंटर संचालक को शाम तक थाने में बिठाया गया, उसके बाद उसे छोड़ दिया गया। अब खबर क्या थी ये भी आप देख ही लीजिए। इस पूरी खबर चलने के बाद 30 अक्टूबर को इसी सेंटर संचालक ने मेरा और मेरी पत्नी का मोबाइल नंबर अपनी दुकान पर लिख दिया और पर्ची पर लिखा कि यहाँ फ्री में आधार कार्ड लिंक कराए। सुबह होते ही फोन आना शुरू हो गए। सेंटर संचालक द्वारा मानसिक रूप से परेशान किए जाने लगा। जब इसकी शिकायत मैंने एसआई ओमपाल सिंह को दी तो वह मुझे लेकर तुरंत मौके पर पहुंचे। मैं जैसे ही वहां पहुंचा तो उन्होंने चारों ओर से घेर लिया, मारपीट पर उतारू हो गए, माँ बहन की गालियां देने लगे। माहौल को देखते ही पुलिस वालों के भी हाथ पैर फूल गए। उन्होंने वहां से भागना ही ज्यादा मुनासिब समझा। यहाँ तक कि पुलिस ने कोई कार्रवाई करना उचित नहीं समझा। अब ऐसे में सवाल उठता है कि यही कानून का राज है। अगर मेरे साथ कोई अप्रिय घटना होती है तो उसका जिम्मेदार ये जन सेवा सेंटर का मालिक होगा। और मैं जिले में एसपी से उम्मीद करता हूँ कि वह इसे संज्ञान में लेकर कोई ना कोई कार्रवाई जरूर करे।
मेरे द्वारा एक खबर चलाई गई थी जो मेला वाले बाग के सामने एक कॉमन सर्विस सेंटर है, यानी कि जन सेवा केंद्र है, जहां आधार कार्ड अपडेट होते हैं, मोबाइल नंबर लिंक किए जाते हैं। तो उस जनसेवा केंद्र संचालक ने मुझे जान से मारने की धमकी दी और कहा कि ये खबर यूट्यूब से हटा दो, नहीं तो तुम्हें जान से मार दिया जाएगा। यह घटना है 29 अक्टूबर की, लेकिन आज उसने मेरा और मेरी पत्नी का मोबाइल नंबर अपनी दुकान के सामने लिख दिया और उस पर्ची पर लिख दिया कि यहाँ मोबाइल नंबर फ्री में अपडेट किए जाते हैं। सुबह चार बजे से लेकर अब तक 500 से ज़्यादा कॉलें आ चुकी हैं, यानी कि जनसेवा केंद्र द्वारा मेरे ऊपर मानसिक उत्पीड़न किया जा रहा है। मैं शिकोहाबाद थाने की पुलिस को लेकर जैसे ही जनसेवा केंद्र पर पहुंचा तो वो लोग हावी हो गए, पुलिस पर भी हावी हो गए, मारपीट करने पर उतारू हो गए। कुछ पुलिसकर्मियों ने कहा कि यहाँ से बगैर पिटे निकल जाना ही समझदारी है। मैं वहाँ से चला आया। शिकोहाबाद के हालात ये हैं इस समय कि यहाँ सच्चाई कोई पत्रकार लिख नहीं सकता। जो सच्चाई लिखता है उसके खिलाफ फालतू के मुकदमे दर्ज कराए जाते हैं। मैं ज़िले के कप्तान से अनुरोध करता हूं कि इस संबंध में कोई कानूनी कार्रवाई करने की कृपा करें। अगर मेरे साथ कोई अप्रिय घटना होती है तो मेला वाले बाग के सामने कॉमन सर्विस सेंटर है, यानी कि जनसेवा केंद्र है, उसका मालिक जिम्मेदार होगा।